व्रक्राइब उर्म करत गयाँ में इस जो बाいいनित्क defrost ऑप अज बार्थ की सब्सक्क्राइब और MARK दूस्तों बात करने वाले हैं व्रक्राइब इंजन की दोस्तों काफी दूलों師 चर्चा चल रही थी कि इंडिया में आखेर व्रक्राइब और काम कर रही थी जैس HDR मारूती, टाटा और होंडा लेकिन आपको बता दें कि एक बार फिर टोयटा ने बाजी मारी है 28 सेतंबर को टोयटा अपना पहला फ्लेक्स फ्यूल इंजन मिनिस्टर आफ रोड एंड ट्रांसपोर्ट हाइवेज नितिन गटकरी द्वारा लॉंच करेगी आपको बता दें कि पहले भी कई बार नितिन गटकरी फ्लेक्स फ्यूल इंजन के बारे में जिक्र करते हुए नजर आते रहे हैं मैंने फ्लेक्स इंजन का और्डर निकाल दिया अब सुदूकी, टोयाटो, फुड़नाई जिनका 70% सेल है वो गाड़िया फ्लेक्स इंजन में आएगी इसका मतलब यह है कि 100% पेट्रोल और 100% बायो इथेनॉल इथेनॉल का भाव साफ रुपे लिटर, पेट्रोल का 120 रुपे लिटर चीनी को कोई कीमत नहीं है, वर्ल्ड मार्केट में हमारी चीनी कोई लेता नहीं अब इथेनॉल बनेगा, किसानों को गन्ने का दाम मिलेगा, उत्तर पदेश का देश का परदूशन कम होगा अब हमारी गाड़िया, कूटर, टू विलर, त्री विलर, पोर विलर, किसानोंने बनाएवे 100% बायो इथेनॉल पर चलेंगे फ्लेक्स फ्यूल ही नहीं नितिन गटकरी, इंडिया में कार को सस्ते रूप में चलाने के लिए हमेशा से नए नए विकल्ब ढूटते हुए नहीं हैं इसी साल ही उन्होंने ट्वेटा की हाइड्रोजन कार का भी लॉंच किया था आपको बता दें कि फ्लेक्स फ्यूल इंजन से क्या फायदा होगा फ्लेक्स फ्यूल इंजन यानि ये इंजन पेट्रोल और एथनॉल दोनों से चल सकेगा साथ ही आप इसको पूरी तरह से पेट्रोल से भी चला सकेंगे और 100% एथनॉल से भी चला सकेंगे आपको बता दे कि लोगों को एक सस्ता विकल्प मिलेगा कहीं भी आने जाने के लिए साथी आपको ये भी बता दू कि एथनॉल मेंली गन्ने से बनता है जिसे हम शुगर केन भी कहते हैं साथ ही कई फसलों के वेश से भी एथनॉल बनाया जा सकता है जिससे की किसान भाईयों को भी फायदा मिलेगा और ये काफी एरवायमेंट फ्रेंडली होता है जिससे की पल्यूशन भी कम होगा तो दोस्तों आपकी क्या राया है इस नए विकल को लेकर कमेंट सेक्शन में लिख कर मुझे जरूर बताएं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए साथी बेल आइकन दबाईए जिससे हम जो भी अगला वीडियो रिलीज करेंगे वो आप तक तुरंद पहुंचे करेंगे जिससे हम जो वीडियो रिलीज करेंगे जरूर भीडियो राया है जिससे हमजचे तो इस प्लाइब करेंवां है